जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। हम सभी ने देखा कि किस तरीके से 2014-15 के आसपास में जब 4G भारत में आने वाला था, उस समय किस तरीके से क्रांतिकारी लेवल पर जाकर जियो ने मार्केटिंग करी और जिस तरीके से अपने ग्राहकों को अपने पास लाए, वो वाकई में एक बहुत बड़ा कदम था। उसके बाद हमने देखा कि भारत में डेटा की कीमतें किस तरीके से नीचे आ गई और जो बाकी कंपटीशन में कंपनीज थी, उन कंपनीज का किस तरीके से मार्केट से सफाया हो गया, ये सब हमने देखा। सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर ये थी कि जिस तरीके से कामकाज हुआ उसमें कहीं से कहीं तक भी कोई गलत काम भी नहीं था, क्योंकि इसमें फ़ायदा हर तरीके से सिर्फ और सिर्फ कंज्यूमर का था। ऐसे में कई सारी बड़ी कंपनियों को मर्जर भी करना पड़ा, जिसमें कि वोडाफोन और आइडिया तो सबसे बड़ा मर्जर था। भारतीय एयरटेल ज़रूर उस खेल में टिका रहा, लेकिन इस समय रिलायंस समूह एक बार फिर से कुछ ऐसे काम करने के लिए जा रहा है जिसको कि देखकर ऐसा लगता है कि इस बार जो हम लोग शीतल पेय या फिर सोडा वाली जो हम लोग कंपनीज देखते हैं ना, उसमें भूचाल आने वाला है। अब देखिए, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के चेयरमैन और एशिया के सबसे अमीर उद्योगपति Mukesh Ambani carbonated soft drink market में इस बार बड़ा दाव खेल रहे हैं। पचास साल पुरानी देसी कंपनी कैम्पा कोला को खरीदकर नए अवतार में उन्होंने मार्केट में उतार दिया है। कैम्पा कोला के मार्केट में उतरते ही इस सेक्टर में खलबली मच गई है। गर्मी की शुरुआत के साथ ही रिलायंस ने कैम्पा कोला को तीन नए फ्लेवर के साथ बाजार में उतार दिया है। दिग्गज कारोबारी Mukesh Ambani के काम का तरीका बाकियों से अलग है। वो जिस कारोबार में उतरते हैं वहाँ प्राइस वॉर शुरू हो जाता है। जियो की लॉन्चिंग के वक्त हमने देखा था, रिलायंस की वजह से दूसरी कंपनियों को अपने प्रोडक्ट की कीमतों में कटौती करनी पड़ी थी। कैम्पा कोला की लॉन्चिंग भी इसी ओर इशारा कर रही है। दरअसल कैम्पा कोला के बाजार में आने के बाद मार्केट में प्राइस वॉर छिड़ गया है। दूसरी दिग्गज कंपनियों ने भी अपने प्रोडक्ट के दाम घटाने शुरू कर दिए हैं। कोका कोला के पास इस समय मार्केट का सबसे ज्यादा हिस्सा है, वहीं दूसरे नंबर पर पेप्सी आती है। कैम्पा कोला के बाजार में उतरने से इन कंपनियों की टेंशन बढ़ गई। पचास हजार करोड़ के इस कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक मार्केट में पेप्सी और कोका कोला जैसी बड़ी कंपनियों को अब कैम्पा कोला से चुनौती मिलेगी। cold drink बाजार में अंबानी के उतरते ही बड़ी कंपनियों की टेंशन बढ़ गई। रिलायंस ने कैम्पा कोला को शुरुआती कीमत दस रुपये रखी। दस रुपये में दो सौ मिलीलीटर, मतलब कि जितने में आपको करीब बीस रुपये में दूसरी कंपनीज की मिलती है, उतने में अब आपको कैम्पा कोला की दो सौ मिलीलीटर की बॉटल मिल जाएगी। कैम्पा कोला के प्राइस को देखते हुए कोका कोला ने भी कई राज्यों में अपने प्रोडक्ट की कीमतों में कटौती कर दी। कोक की पंद्रह रुपये वाले बॉटल की कीमतों में पाँच रुपये की कटौती करी गई है। कोक की बॉटल अब आपको दस रुपये में मिल जाएगी। माना जा रहा है कि कैम्पा कोला से मिलने वाली चुनौती को लेकर कोका कोला ने यह फैसला लिया है। तेलंगाना, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में कोका कोला ने cold drink बॉटल का प्राइस घटा दिया है। ये साफ तौर पर दिख रहा है कि Mukesh Ambani के प्राइस वॉर गेम के लिए कोका कोला और पेप्सी जैसी कंपनियों ने तैयारी शुरू कर दी। साल 2016 में जब रिलायंस ने जियो लॉन्च किया था, उस वक्त भी टेलीकॉम सेक्टर के बड़े-बड़े खिलाड़ियों की हालत खराब हो गई थी। कुछ को तो अपना कारोबार तक समेटना पड़ा था, कुछ कंपनियों को मर्जर का सहारा लेकर अपने आप को बचाना पड़ा था। जियो के आने के बाद एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, यूनिनॉर, बीएसएनएल सबकी टेंशन बढ़ गई थी।
इन कंपनियों को अपने रिचार्ज प्लान की कीमतों में लगातार कटौती करनी पड़ी थी, लुभावने ऑफर देने पड़ रहे थे, लेकिन जियो के फ्री डेटा, फ्री कॉलिंग जैसे ऑफर के फेर में ये कंपनियां बुरी तरह पिट। जियो ने ग्राहकों को लुभाने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी थी और यही वजह थी कि महज पाँच से छः सालों में जियो टेलीकॉम सेक्टर का राजा बन गया। Cold drink market में भी ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है। डिस्काउंट ऑफर, कम कीमतों के दाम पर मुकेश अंबानी की कैम्पा कोला, कोक और पेप्सी जैसी बड़ी कंपनियों को टक्कर दे सकती है। वहीं कैम्पा कोला के साथ मेक इन इंडिया वाला इमोशन पॉइंट भी जुड़ा ही हुआ है, जो इसे कोका कोला और पेप्सी जैसी बड़ी कंपनियों को टक्कर देने में मदद करेगा। इस समय वैसे भी मेक इन इंडिया और स्वदेशी अपनाओ वाला एक अभियान लोगों के मन में चल ही रहा है कि भाई किस तरीके से जो भारत की देसी कंपनियां हैं उनको सपोर्ट किया जाए। ऐसे में रिलायंस जो कि अपने आप में एक देसी अवतार में ही हर जगह पर जानी जाती है, वो अगर कैम्पा कोला जैसा एक ब्रांड को प्रमोट करती है तो ऑब्वियस सी बात है जो ग्राहक हैं, जो कंज्यूमर्स हैं, जो कस्टमर्स हैं, वो एक सेंटिमेंट के साथ भी इस कंपनी से जुड़ेंगे। ऐसे में जो मार्केट के बड़े प्लेयर्स हैं उन सभी को नुकसान होना तय है। तो ऐसे में कोका कोला और पेप्सी क्या सिर्फ दाम कम करके दर्शकों को अपनी तरफ कर पाएंगे? क्योंकि इसके बाद एक बड़ा सवाल ये भी खड़ा होता है कि जो कंपनियां पहले बीस रुपये पच्चीस रुपये में अपनी cold drink बेचा करती थी, वो आखिर पंद्रह रुपये में एकदम कैसे आ गई? क्या इसके पहले ही सिर्फ कमाई के लिए अपनी मार्जिन बढ़ाती जा रही थी, या फिर अब प्राइस वॉर को देखते हुए अपनी मार्जिन कम कर रहे हैं? क्योंकि जब डेटा की बात हम करते हैं तब डेटा करीब सात सौ रुपये आठ सौ रुपये में एक जीबी मिला करता था, और फिर उसके बाद जियो आया और उसने पूरा का पूरा गेम बदल के रख दिया। ये सभी सवाल सबके मन में है, सब लोग जानते हैं इस बारे में कि क्या कुछ चल रहा है। तो ऐसे में आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे सुनिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।